हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। ये हमारी Python सीरीज की सेवन्थ वीडियो होने वाली है। लास्ट की वीडियो में हमने बात करी थी लिस्ट और टपल्स के बारे में। हमने अभी तक वेरिएबल्स के बारे में भी पढ़ लिया है और हमने स्ट्रिंग्स, नंबर्स और इन सब के बारे में देख लिया है। लिस्ट हमारा यूज़ होता है कलेक्शंस ऑफ डेटा को यूज़ करने के लिए, जिसमें हम लोग किसी डेटा को गेट करने के लिए हम लोग उसके इंडेक्स का यूज़ करते हैं। टपल भी हमारी लिस्ट के जैसा होता है, लेकिन जो हमारा टपल होता है वो इम्यूटेबल होता है। और सेट्स का यूज़ करते हैं हम यूनिक डेटा कलेक्शंस को स्टोर करने के लिए। लेकिन जब भी हम लिस्ट और टपल्स और सेट्स की बात करते हैं, तब हमारे दिमाग में आता है इंडेक्सिंग, यानी हम भी कभी भी डेटा को फैच करना हो तो हमें उसकी इंडेक्सिंग की जरूरत पड़ती है। हमारे पास एक ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए जिससे हम लोग किसी हमारी खुद की इंडेक्सिंग क्रिएट कर सकते हैं। जिस तरह हम एक डिक्शनरी या फिर एक फोन बुक में किसी का नंबर या फिर किसी वर्ड का मीनिंग हम निकाल सकते हैं उसकी की से, वैसे ही हमारे पास एक ऐसी कलेक्शन ऑफ डेटा होना चाहिए जिसकी वैल्यू हम उसकी की वैल्यू से फाइंड आउट कर सके। तो उसके लिए हमारे पास कॉन्सेप्ट आता है Python में डिक्शनरी का, जिसमें हमारे पास एक की होती है और एक वैल्यू होती है, जिसमें हम लोग किसी भी डेटा को फैच कर सकते हैं उसकी की की मदद से। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है और काफ़ी अच्छी तरह से आज की वीडियो में हम डिक्शनरी के बारे में बात करने वाले हैं। बेसिक से लेके एडवांस तक डिक्शनरी के टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके Python की प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियोस को बिना किसी देरी के। लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी कलेक्शंस ऑफ डेटा के बारे में, जिसमें हमने बात करी थी लिस्ट, टपल और सेट्स के बारे में। उसमें क्या होता है, उसमें जब भी हमको कोई वैल्यू चाहिए होती है, कलेक्शन ऑफ डेटा का डेटा चाहिए होता है, तो हमें उसका इंडेक्स यूज़ करना पड़ता है। लेकिन अगर आप बड़े डेटा सेट्स के साथ काम करेंगे तो आपके सामने एक ऐसी प्रॉब्लम आएगी जिसमें आपके पास बहुत सारे एम्प्लॉयज़ है और उस एम्प्लॉयज़ में से आपको किसी एक एम्प्लॉय की वैल्यू चाहिए तो वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है लिस्ट और टपल्स का अगर आप यूज़ करते हो तो। उसमें हमारे पास Python में कॉन्सेप्ट आता है डिक्शनरी का। जिस तरह से आप डिक्शनरी में किसी भी वर्ड को as a key find out करके उसकी वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हो, उसके मीनिंग को, उसी तरह Python में भी अगर आपको कोई वैल्यू को ऐड करना है कलेक्शन ऑफ डेटा में तो आप उस वैल्यू से रेफरेंस का इंडेक्स यहाँ पर जनरेट कर सकते हो अपने आप। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, मेरे को एक नई डिक्शनरी क्रिएट करनी है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा माई डिक्ट इज इक्वल्स टू, और डिक्शनरी क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ेगा। और कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करके मैं सबसे पहला इंडेक्स रखता हूँ वन, और इधर मैं लिखूंगा लाइक, और सेकंड इंडेक्स मैं यहाँ पे लिखूंगा सेकंड इंडेक्स, और इधर लिखूंगा मैं सब्सक्राइब। और अभी अब क्या करूँगा मैं थर्ड वाले इंडेक्स को स्किप करके अगर मैं यहाँ पे डायरेक्ट फोर्थ वाला इंडेक्स ऐड करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मैं शेयर, और हमारी डिक्शनरी को कंप्लीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए हमारी एक डिक्शनरी क्रिएट हो गई है। अगर मुझे इस डिक्शनरी को प्रिंट कराऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी डिक्शनरी यहाँ पर प्रिंट हो गई है। फर्स्ट वाले इंडेक्स की वैल्यू होगी लाइक, सेकंड वाले इंडेक्स की वैल्यू होगी सब्सक्राइब, और फोर्थ वाले इंडेक्स की वैल्यू होगी शेयर। इसमें इंडेक्सिंग काम नहीं करती, जैसे कि हमारे लिस्ट में इंडेक्सिंग काम करती थी। अगर मुझे फर्स्ट वाला चाहिए तो मेरे को जीरो वन टू ऐसे लिखना पड़ता था। इसमें अगर मैं क्या करूँ, माय डिक्ट, और अगर मैं इधर ज़ीरो लिखता हूँ तो यहाँ पर हमारी एरर आ जाएगी, क्योंकि ज़ीरो नाम की कोई इंडेक्स हमारी लिस्ट में प्रेजेंट ही नहीं है। जैसे कि बात करूँ, अगर मुझे यहाँ पर फर्स्ट इंडेक्स का कैरेक्टर चाहिए, यानी फर्स्ट इंडेक्स अगर मैं यहाँ पे वन लिखता हूँ तो यहाँ पर क्या हुआ, ये हमारी पहली वैल्यू रिटर्न कर रहा है। और ये किस चीज़ की वैल्यू रिटर्न कर रहा है, ये इंडेक्स की वैल्यू नहीं है, ये जो हम लिख रहे हैं ये एक इंडेक्स की वैल्यू नहीं है, ये की वैल्यू है और ये एक की हो गई है और सेकंड वाली हमारी वैल्यू हो गई है। यानी अगर हम लोग किस डिक्शनरी पे वन पास करेंगे, यानी हम पास कर रहे हैं एक की और वो की की वैल्यू क्या है लाइक, इसी के साथ अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ डिक्ट और पास करता हूँ टू, तो यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा हुआ आएगा। और इसी के साथ में अगर मैं यहाँ पर वापस थ्री लिखता हूँ तो यहाँ पे वापस हमारी एरर आ जाएगी, क्योंकि हमारा थर्ड वैल्यू थर्ड की कोई प्रेजेंट ही नहीं है, ना तो थर्ड की है ना या यहाँ पर उस थर्ड की वैल्यू प्रेजेंट है, तो यहाँ पर हमारी एरर आ चुकी है। इसी के साथ में आपको अगर किसी इंडेक्स की वैल्यू यानी किसी की की वैल्यू को प्रिंट कराना है तो यहाँ पर एक और मेथड होता है, तो हम बात करते हैं कि अगर आप डॉट गेट का यूज़ करके पास कर दोगे आपके की को, तो भी आपकी वैल्यू यहाँ पर आपको रिटर्न हो जाएगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर पास करी थी की वन, तो उस की वन की वैल्यू है लाइक, तो लाइक आपके पास यहाँ पर आ चुका है। इसी के साथ में आप इसमें दूसरी भी चीज़ पास कर सकते हो, जैसे कि अगर एक हम बात करते हैं गेट और हमारी जो थ्री अगर की प्रेजेंट नहीं है तो यहाँ पर कुछ रिटर्न करेगा, और अगर वो की प्रेजेंट नहीं है तो एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू रिटर्न होगी। आप इस पर कुछ भी प्रिंट करा सकते हैं, जैसे कि अगर मैं इधर प्रिंट कराता हूँ नॉट फाउंड, तो यहाँ पर डायरेक्टली हमारे पास नॉट फाउंड लिखा हुआ आएगा, हमारी कोई एरर नहीं आएगी। और अगर वो की प्रेजेंट है आपकी डिक्शनरी में, तो अगर मैं लिखता हूँ dot get my dict dot get और यहाँ पर मैं लिखता हूँ वन कॉमा नॉट फाउंड, तो इसका आंसर क्या आएगा आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। मैं इधर थोड़े थ्री सेकंड्स के लिए आपको टाइम दे रहा हूँ, आप नीचे कमेंट में जाकर बता सकते हैं कि इसका आउटपुट क्या आएगा। और मैं आशा करता हूँ कि आपने आपका आउटपुट नीचे कमेंट में लिख दिया होगा। और जैसे मैं एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पर क्योंकि वन की हमारी डिक्शनरी में प्रेजेंट है, तो यहाँ पर हमारा जो आउटपुट है वो जो वन की की वैल्यू है लाइक, वो हमारा आउटपुट आ चुका है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं एक लिस्ट क्रिएट करूँगा लिस्ट वन। उस लिस्ट वन में तीन एलिमेंट्स को ऐड करूँगा। सबसे पहला मैं लिखूँगा रमेश, सुरेश, सुरेश लिखा और लिखूँगा यतीश। यहाँ पे लिखा रमेश, सुरेश और यतीश। मैंने क्या करा, मैंने तीन एलिमेंट्स की एक लिस्ट को क्रिएट करा। उसके बाद वापस एक और लिस्ट क्रिएट करता हूँ लिस्ट टू नाम से, और उस लिस्ट टू में वापस तीन एलिमेंट्स को ऐड करूँगा, लेकिन हमारे जो फर्स्ट वाली लिस्ट है नहीं है, सेकंड वाली लिस्ट वाले एलिमेंट्स को ऐड करूँगा और लिखूँगा मैं गुलाब जामुन रमेश को पसंद है, और उसके बाद मैं लिखूँगा रसगुल्ला यहाँ पे लिखा रसगुल्ला और नेक्स्ट हम लिखेंगे पान। यहाँ पर आप देखिए मैंने दो लिस्ट को क्रिएट करा है। अगर मैं आपको लिस्ट वन प्रिंट कराऊँ तो लिस्ट वन हमारी यहाँ पे प्रिंट होगी, लिस्ट टू प्रिंट हो गई। अब देखिए लिस्ट वन में भी हमारे पास तीन एलिमेंट्स है और लिस्ट टू में भी हमारे पास तीन ही एलिमेंट्स है। आप लिस्ट वन और लिस्ट टू को एज ए की और इंडेक्स यूज़ करके आप एक डिक्शनरी क्रिएट कर दे की कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं एक लिस्ट डिक्शनरी क्रिएट करना चाहता हूँ लिस्ट वन और लिस्ट टू का यूज़ करके, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा न्यू इट is equals to और इधर आपको लिखना पड़ेगा डिक्ट और आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा जिप, और जिप के अंदर आपको दो लिस्ट को पास करना पड़ेगा, यानी आपको क्या करना पड़ेगा, दो लिस्ट पास करनी पड़ेगी। और सबसे पहली लिस्ट वन में ऐड कर रहा हूँ क्योंकि लिस्ट जो वन होगी वो हमारी की होगी और लिस्ट टू जो होगी वो हमारी वैल्यू होगी। और जैसे मैं एंटर प्रेस करूँगा तो हमारी एक नई डिक्शनरी क्रिएट होगी। अगर मैं आपको इस नई डिक्शनरी को प्रिंट करके बताऊँ तो आप देखिए नई डिक्शनरी की जो फर्स्ट एलिमेंट था वो की की तरह काम कर रहा है रमेश, और लिस्ट टू का जो फर्स्ट एलिमेंट था गुलाब जामुन, वो रमेश की वैल्यू की तरह हमारा काम कर रहा है। तो इसमें क्या हुआ, रमेश को गुलाब जामुन पसंद है, सुरेश को रसगुल्ला और यतीश को पान। तो इस तरह से आप जिप कीवर्ड का यूज़ करके दो लिस्ट का यूज़ करके एक डिक्शनरी को क्रिएट कर सकते हो। लेकिन एक कंडीशन होनी चाहिए कि जो आपकी लिस्ट है, जो लिस्ट आप यूज़ करो जिप के अंदर, उस लिस्ट में सेम एलिमेंट्स प्रेजेंट होने चाहिए। अगर लिस्ट वन में फोर एलिमेंट है या फिर लिस्ट टू में थ्री एलिमेंट्स है तो आप लिस्ट क्रिएट नहीं कर सकते, डिक्शनरी क्रिएट नहीं कर सकते लिस्ट का यूज़ करके। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं नेस्टेड डिक्शनरी के बारे में, जिसमें हम लोग एक डिक्शनरी क्रिएट करेंगे और उस डिक्शनरी के अंदर वैल्यूज़ में हम लोग एक लिस्ट पास करेंगे और एक डिक्शनरी के अंदर वापस एक डिक्शनरी पास करके मैं बताऊंगा। तो अभी क्या करूंगा, अभी मैं यहाँ पर लिखूंगा न्यू या लिखूंगा my dict is equals to और एक फर्स्ट इंडेक्स लिखूंगा, यानी फर्स्ट की उसकी वैल्यू लिखूंगा सब्सक्राइब। यहाँ पर लिखूंगा मैं एक यतीश या फिर लिखता हूँ यश, यश लिखूंगा और उसकी वैल्यू यहाँ पर मैं एक डिक्शनरी में पास करूँगा। और डिक्शनरी में क्या लिखूंगा, ये यश को पसंद है गुलाब जामुन, और यश को क्या पसंद है, यश को पसंद है रसगुल्ला। ये दो चीज़ यश को पसंद है, उसकी लिस्ट में मैंने डाल दिया है। उसी के साथ में मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा एक और इंडेक्स लगाऊंगा, एक और की लिखूंगा, इधर लिखूंगा मैं यूट्यूब, यहाँ पे लिखूंगा यूट्यूब, उसकी वैल्यूज़ में एक डिक्शनरी पास करूँगा मैं। उस डिक्शनरी में क्या करूँगा मैं, उस डिक्शनरी में मैं एक की ऐड करूँगा और उस की के अंदर मैं सबसे पहले लिखूंगा लाइक और सेकंड की के अंदर मैं लिखूंगा शेयर।
अब आप देखिए यहाँ पर क्या होता है, मैंने एक डिक्शनरी सक्सेसफुली क्रिएट कर दी है। अब जैसे मैं इसको प्रिंट करूँगा तो यहाँ पर आप देखिए एक डिक्शनरी क्रिएट हो गई है जिसका फर्स्ट की पे वैल्यू है सब्सक्राइब, सेकंड जो की है यश, उसकी वैल्यू यानी एक लिस्ट है, उस लिस्ट में दो एलिमेंट है गुलाब जामुन और रसगुल्ला। थर्ड जो हमारी की है वो है यूट्यूब, उसके वैल्यू है डिक्शनरी जिसका जो फर्स्ट की है वो फर्स्ट की है लाइक और सेकंड की की वैल्यू है सब्सक्राइब। अगर मुझे हमारी जो नई डिक्शनरी क्रिएट करी है माय डिक्ट, उसका फर्स्ट इंडेक्स यानी फर्स्ट की की वैल्यू जो सिंपली मेरे को फर्स्ट की की वैल्यू मिल जाएगी। लेकिन अगर मुझे यहाँ पर माई डिक्ट करके मैं लिखता हूँ यश, मेरे को यश को लिखना पड़ेगा ब्रैकेट्स में, और अगर मैं यहाँ पे लिख-, यश लिखता हूँ तो यश हमारे पास आ गया है। लेकिन मुझे यश की जो फर्स्ट यानी जो यश ने हमें एक लिस्ट रिटर्न करी है, मुझे उस लिस्ट का फर्स्ट इंडेक्स वाला एलिमेंट चाहिए। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा माई डिक्ट, मुझे यश की की वैल्यू चाहिए और उस यश की की वैल्यू का फर्स्ट इंडेक्स चाहिए। तो अब मुझे यहाँ पर मैंने एरर कर दी है, सिंटैक्स एरर, तो मुझसे भी सिंटैक्स एरर हो जाती है। तो यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा यश, और यश की मुझे फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, तो फर्स्ट इंडेक्स की यश की वैल्यू हमारे पास आ गई है रसगुल्ला। इसी तरह आप जीरोथ इंडेक्स की वैल्यू लिख सकते हैं और उसकी वैल्यू आपके पास गुलाब जामुन सिंपली रिटर्न हो जाएगी। नेक्स्ट मुझे यहाँ पर जो हमारा यूट्यूब है, अगर मैं उस यूट्यूब की की वैल्यू को प्रिंट कराता हूँ तो ये हमें एक डिक्शनरी रिटर्न कर रहा है। अगर मुझे इस डिक्शनरी की फर्स्ट और सेकंड इंडेक्स सेकंड की की वैल्यू चाहिए तो मैं कैसे गेट कर सकता हूँ, मैं सिंपली वापस उसी तरीके से गेट कर सकता हूँ। मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा यूट्यूब, और यूट्यूब के मुझे फर्स्ट वाले की की वैल्यू चाहिए तो लाइक आ जाएगी। इसी के साथ में मुझे तो अगर सेकंड वाले की वैल्यू चाहिए तो यहाँ पर लिखूँगा यूट्यूब, और अगर मैं इधर लिख दूँगा टू तो हमारे पास सिंपली शेयर आ जाएगा। तो बस गाइस ये बेसिक डिक्शनरी के बारे में आज की वीडियो में हमने बात कर ली है। वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के एंड में आपको लास्ट वीडियो से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी मिलेगा। मेक श्योर कीजिए आप उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में दें। अगर आपने सही आंसर दिया तो आपको मेरी तरफ से एक लाइक भी मिलेगा। आप हमारे चैनल पर जाइए, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके Python की प्लेलिस्ट को भी एक्सेस कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि चैनल पे Python से रिलेटेड जो भी अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिल सके। और हमने हमारे चैनल पर और भी काफ़ी सारे दूसरे ट्यूटोरियल्स को अपलोड कर रखा है, ज़रूर से जाके आप उसे चेकआउट कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है आपको Python की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।